Hello dear students, welcome to you all in Pawan Wagh Academy. Now today what we are going to do? Again we are going to study Kingdom Animalia only. अब तक हमने 15 पार्ट्स कंप्लीट किए हैं Kingdom Animalia के। अब आज हम करने जा रहे हैं नेक्स्ट पार्ट। अब देखिए इसमें क्या आएगा। अगेन आपको दिखेगा कि Phylum कॉर्डेटा ही क्यों नजर आ रहा है सामने। अब देखिए हमने इसके पहले कंप्लीट किया था इतना पार्ट वर्टिब्रेटा, और उसमें हमने देखा था अग्नाथा और ग्नाथोस्टोमाटा। उसके बाद इसके पहले वाले लेक्चर में हमने कंप्लीट किया था ये वाला पार्ट सुपर क्लास पाइसिस और उसके दो क्लासेस कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्ट्रिक्थीज को। अब हमें कंप्लीट करना है आज, नॉट कंप्लीट करेंगे या फिर स्टार्ट करते हैं पहले। अब हमें स्टार्ट करना है सुपर क्लास टेट्रापोडा। देखिए हमने क्या बोला था, ग्नैथोस्टोमाटा। ग्नैथोस्टोमाटा का मतलब क्या था कि जिसके अंदर जॉस प्रेजेंट थे, जॉस प्रेजेंट थे, टू जॉस प्रेजेंट थे उसके अंदर। और अब यहाँ पे अग्नाथा के अं-, अंडर जो साइक्लोस्टोमाटा आता है, मतलब उनके अंदर क्या था, जॉज एब्सेंट थे, राउंड माउथ था। अब यहाँ पे अगर जॉज प्रेजेंट है तो हमने सबसे पहला वाला देखा है पाइसिस, उसके अंदर भी हमने देखा कि जॉज प्रेजेंट है। उसके बाद हमने देखा कि पाइसिस में क्या था कि लोकोमोशन इनका किससे था, फिन्स से था, फिन्स प्रेजेंट थी लोकोमोटरी पर्पस के लिए। अब सुपर क्लास टेट्रापोडा में टेट्रा यानी फोर और पोडा यानी लेग्स। अब इनमें क्या होगा, इनके पास लोकोमोशन के लिए, लोकोमोटरी पर्पस के लिए क्या प्रेजेंट है, इनके पास प्रेजेंट है फोर लिम्स। Got it? इनके पास चार क्या प्रेजेंट है, लिम्स प्रेजेंट है। और अब वो जो लिम्स इनके पास प्रेजेंट है वो लिम्स भी कैसे है, विथ डिजिट्स। इनके पास उंगलियां भी है, डिजिट्स भी है, और वो डिजिट्स को क्या है, क्लाउज प्रेजेंट है, नाखून भी प्रेजेंट है, क्लाउज बोल सकते हैं हम उसे, वो भी प्रेजेंट है। अब देखते हैं हम टेट्रापोडा को। अब देखिए टेट्रापोडा, मैंने अब भी आपको ये बात क्लियर कराई, क्या टेट्रा यानी फोर, पोडा यानी फिट या लेग्स, मतलब इनके पास फोर लेग्स प्रेजेंट है, इसलिए इसे कहा जाता है सुपर क्लास टेट्रापोडा। दो सुपर क्लासेस थे, एक था पाइसिस, दूसरा था टेट्रापोडा, जो कि था ग्नैथोस्टोमेटा के अंडर, जिसके अंदर जॉज प्रेजेंट होते हैं। Got it? अब देखिए यहां पे ये वाले जो टेट्रापोड्स थे वो सबसे पहले, मतलब, अ, टेट्रापोड्स के जो एंसेस्टर्स बोल सकते हैं, और प्राइमरीली शुरुआत में, शुरुआत में ये टेरिस्ट्रियल थे। कैसे थे? वो जमीन पे पाए जाते थे और कुछ जो थे ज्यादातर वो जमीन पे पाए जाते थे और सेकेंडरीली वो एक्वेटिक थे। कैसे थे? प्राइमरीली वो टेरिस्ट्रियल थे, सेकेंडरीली वो एक्वेटिक थे। मतलब ज्यादातर प्राइमरी वो किसका चुनाव करते थे, कहाँ पे रहने का चु-, रहने को चुन कर, चुना करते थे? उन्होंने जमीन पे रहना चुना था। और यहाँ पे सेकेंडरीली अगर जमीन पे उन्हें कुछ मिला नहीं तो वो पानी में भी जाया करते थे। What it? इसलिए यहाँ पे कहा गया है प्राइमरीली टेरिस्ट्रियल, सेकेंडरीली एक्वेटिक। अब देखते हैं आगे, मतलब देखिए टेट्रापोड्स जो है वो आपको पानी में भी मिलेंगे, वो आपको वो, अ, कहाँ पे मिलेंगे, वाटर पे भी मिलेंगे और वो आपको जमीन पे भी मिलेंगे। अब यहाँ पे उनके पास क्या होता है, जैसे कि हमने अभी बोला इनके पास क्या है, फोर लेग्स है। मतलब क्या है, फोर लेग्स को अब हम कैसे बोलेंगे, फोर लेग्स को two pairs of pentadactyl limbs, मतलब इनके पास वन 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 ऐसे दो पेयर्स है और हर एक को पांच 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 और पांच क्या है, पेंटाडक्टाइल, मतलब फाइव डिजिट्स है उनके पास। इनके जो दो पेयर्स है ये लिम्स के, ये एक पेयर और ये दूसरा पेयर, ये दो पेयर्स प्रेजेंट है और उनको क्या है, पांच पांच क्या है, डिजिट्स प्रेजेंट है, इसलिए इन्हें कहा गया है two pairs of pentadactyl limbs are present. अब नेक्स्ट बात करते हैं इनकी जो बॉडी है। अब इनको टेट्रापोड्स क्यों बोलते हैं, हमने बोला ये टेरिस्ट्रियल भी है, ये एक्वेटिक भी है। अब देखिए इनकी जो बॉडी है वो कवर किससे है, मतलब इनका जो एक्सोस्केलेटन है वो कैसा है, वो कैसा है। एक तो इनके बॉडी के ऊपर एपिडर्मल हेयर्स प्रेजेंट है, या फिर फीदर्स प्रेजेंट है, या फिर स्केल्स प्रेजेंट है। एपिडर्मल हेयर्स किसमें प्रेजेंट होते हैं, मैमल्स में होते हैं। ओके, मैमल्स में अगर आप देखोगे तो आपको क्या दिखेगा, मैमल्स में आपको दिखेगा, मैमल्स में आपको एपिडर्मल हेयर्स दिखेंगे। अगर आप बर्ड्स देखोगे तो बर्ड्स में आपको फीदर्स दिखेंगे, पंख दिखेंगे, और स्केल्स आपको किसमें दिखेंगे, रेप्टाइल्स में दिखेंगे। Got it? ये सारी चीजें उनके बॉडी के ऊपर प्रेजेंट है, या फिर उनका जो एक्सोस्केलेटन है इन चीजों से ढका हुआ है या इन चीजों से बना हुआ है। आ गई ये बात समझ में? अब आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए इनके जो लंग्स है, ओके, इनके जो लंग्स है वो किसके लिए यूज करते हैं? रेस्पिरेशन के लिए करते हैं। देखिए अब हमने पाइसिस में देखा था कि उनका रेस्पिरेशन बस लंग किससे था, गिल्स से ही था, बट अब इनमें, इनमें हमें क्या दिखेगा कि इनके पास लंग्स तो प्रेजेंट है रेस्पिरेशन के लिए, बट फिर भी इनके पास क्या है, इनके पास गिल्स भी हो सकती है और इनके पास ये रेस्पायर उनके स्किन से भी कर सकते हैं और बाद में इनके पास गिल लंग्स भी है। मतलब देखिए इनके पास गिल्स भी हो सकती है, ये स्किन से भी रेस्पायर कर सकते हैं और ये लंग्स से भी रेस्पायर कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये स्पेसिफिकली सिर्फ लंग्स से ही रेस्पायर नहीं करेंगे, इनमें कुछ पाए जाएँगे कि जो लंग्स से रेस्पायर करेंगे, कुछ है वो गिल्स से करेंगे रेस्पिरेशन और कुछ है वो किससे रेस्पायर करेंगे, वो रेस्पायर करेंगे स्किन से, या फिर हम जिसे बोलते हैं बॉडी सरफेस। अब नेक्स्ट कैरेक्टर देखिए इनका क्या है, इनके पास हार्ट प्रेजेंट है, जाहिर है जिंदा है, हार्ट प्रेजेंट है, ब्लड प्रेजेंट है तो हार्ट भी प्रेजेंट है। अब देखिए यहाँ पे इनका जो हार्ट है वो या तो थ्री चेम्बर्ड है या फिर फोर चेम्बर्ड है। अब ये थ्री या फोर क्यों कहा है, जब हम आगे पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा। इनका जो हार्ट है वो थ्री या फोर चेम्बर्ड है, मतलब one auricle two ventricle two auricle two ventricle, ऐसे थ्री या फोर चेम्बर्ड इनका हार्ट होता है। ये सारे कैरेक्टर्स किसके थे? टेट्रापोड्स के। अगर ये कैरेक्टर्स प्रेजेंट है तो इन ऑर्गेनिजम्स को हम किसके, किस कैटेगरी के अंडर रखेंगे? टेट्रापोड्स के अंडर। Got it? अब ये वाले जो टेट्रापोड्स है, अगेन इनको फोर क्लासेस में क्या किया गया है? डिवाइड किया गया है। इनको अगेन कैसा किया गया है? फोर क्लासेस में इनको डिवाइड किया। अब देखिए कौन से फोर क्लासेस है वो? वो फोर क्लासेस है एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स और मैमल्स। ये वाले फोर क्लासेस में इनको डिवाइड किया गया। अब देखिए हमने जब टेट्रापोड्स के कैरेक्टर्स देखे उसमें हमको दिखा कि कुछ कुछ कैरेक्टर्स इन फोर क्लासेस के थे। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने देखा कि एक्सोस्केलेटन कैसा था, वहाँ पे हमें मैमल्स का भी कैरेक्टर दिखा, हे, हमने देखा कि एक्सोस्केलेटन हेयर, हेयर से कवर था, एव्स का भी दिखा फीदर्स से कवर था, और रेप्टाइल्स का भी दिखा स्केल्स से कवर था। Got it? अब हमें एक के बाद एक स्टेप बाय स्टेप एक एक क्लास को पढ़ना है टेट्रापोडा की। टेट्रापोडा के देखिए यहाँ पे कितने क्लासेस थे, देखिए यहाँ पे है टेट्रापोडा, सुपर क्लास टेट्रापोडा, ये वाला हमने पहला वाला पाइसेस पढ़ा, अब दूसरा वाला हम टेट्रापोडा सुपर क्लास पढ़ रहे हैं और वो डिवाइड हुआ है कितने, फोर क्लासेस में, ए बी सी और डी। उसमें है एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स और मैमल्स। गॉट इट? हो गई ये बात आप लोगों को क्लियर। अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। देखिए अब यहाँ पे सबसे पहला हम लेते हैं, देखिए यहाँ पे सबसे पहला एम्फीबिया। अब हमें स्टार्ट करना है एम्फीबिया को। अब ये वाले जो एम्फीबियंस होते हैं या फिर क्लास एम्फीबिया जिसे हम बोलते हैं, अब इसे एम्फीबियंस क्यों बोलते हैं? एम्फी का मतलब होता है ड्यूअल या दो, और बायोस एम्फीबियंस बोलते हैं हम, और मतलब ही बियंस या बायोस मतलब है लाइफ। मतलब एम्फीबियंस जो है, जो भी ऑर्गेनिज्म जिन्हें हम एम्फीबियंस बोला करते हैं, they are living dual mode of life. वो क्या करते हैं? ड्यूअल मोड ऑफ लाइफ वो दिखाते हैं। ड्यूअल मोड ऑफ लाइफ मतलब क्या होता है? अब ड्यूअल मोड ऑफ लाइफ का मतलब होता है वो पानी में भी रहा करते हैं, वो जमीन पे भी रहा करते हैं। कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो एक साथ पानी में भी जाते हैं, जमीन में भी रहते हैं, ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिन्हें कहा जाता है एम्फीबियंस। Got it? हम अब इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। फ्रॉग, फ्रॉग आप सबको पता होगा, आप सबने फ्रॉग को देखा होगा। अब ये फ्रॉग जो है, ये फ्रॉग है इस एम्फीबियंस का एग्जाम्पल। अब फ्रॉग को सामने रखते हुए इसके सारे कैरेक्टर्स को हमें पढ़ना है, हमें इन्हें क्या करना है, ध्यान में रखना है। अब देखिए सेकंड कैरेक्टर क्या है। हमने बोला कि वो क्या है, they are showing dual mode of life, that means they are living in the water और ऑन the land. वो पानी के अंदर भी रहा करते हैं और पानी के ऊपर मीन्स वो लैंड पे भी रहा करते हैं। अब यहाँ पे इन्हें कहा गया है फर्स्ट कॉर्डेट्स, पहले कॉर्डेट्स है ये। पहले, अब तक इसके पहले हमने जो भी देखे ना कॉर्डेट्स के अंदर, कॉर्डेट्स के अंदर हमने जो भी देखे, मतलब हमने अग्नाथा देखे था, मतलब अग्नेथोस्टोमेटा या फिर ग्नाथोस्टोमेटा, साइक्लोस्टोमेटा, पाइसेस, सब क्या थे, ये सारे थे कॉर्डेट्स। बट वो सारे कहाँ पे रहा करते थे, वाटर के अंदर रहा करते थे, वाटर के बीच में या वाटर के अंदर थे। अब यहाँ पे ये एम्फीबियंस ऐसे पहले कॉर्डेट्स हैं जो कि वाटर के बाहर रहते हैं, जो कि पानी के बाहर रहा करते हैं, और वो they are showing dual mode of life, मतलब वो पानी के बाहर भी जाते हैं। पहले हमने जो भी देखे वो सारे पानी के अंदर ही रहा करते थे, अब ये पानी के बाहर भी रह सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे अब यहाँ पे हमें क्या पढ़ना है, they are occupying intermediate space between fish and reptiles. Fish और रेप्टाइल्स के बीच में आते हैं। देखिए कैसे, देखिए यहाँ पे ये है फिश, अगर हम बोले नॉर्मली पढ़े तो यहाँ पे अगर हम फिश को यहाँ पे रख दे, ओके। अब अगर ये पाइसेस है वन टू और थ्री, अगर हम ऐसे बोले पाइसेस, एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स, मतलब ये पाइसेस और रेप्टाइल्स के बीच में आते हैं, एम्फीबियंस पाइसेस और रेप्टाइल्स के बीच में। अब पाइसेस जो है वो टोटली वाटर में रहा करते थे, रेप्टाइल्स जो है वो टोटली आपको कहां पे दिखेंगे, लैंड पे दिखेंगे रहने वाले। बट अब ये जो एम्फीबियंस है वो वाटर में भी रहा करते हैं और वो लैंड पे भी रहा करते हैं, इसलिए इन्हें हम बोलते हैं एम्फीबियंस। Got it? आ गई ये बात आप लोगों को समझ में हो गई? They occupy intermediate space between fish and reptiles, fish और रेप्टाइल के बीच में आते हैं। अब देखिए अगेन ये कैसे है, पोइकिलोथर्मिक। कैसे है? पोइकिलोथर्मिक। मतलब मैंने आपको इसके पहले वाले लेक्चर में बोला था पोइकिलोथर्मिक मतलब कैसे है, कोल्ड ब्लडेड है। कोल्ड ब्लडेड मतलब कैसे, जो कि अपने बॉडी का इंटरनल टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर से क्या करते हैं, इक्विलिब्रेट कर सकते हैं, बैलेंस कर सकते हैं, इसलिए ये कैसे है, कोल्ड ब्लडेड है। अब इनके पास, इनके पास क्या है, टू पेयर्स ऑफ लिम्स है। ओके, हमने यहीं पे देखा ये किसके अंदर आते हैं, किसके अंदर आते हैं, टेट्रापोड्स के अंदर आते हैं। मतलब क्या है इनके पास, टेट्रा यानी फोर लिम्स है, वैसे इनके पास अब क्या है, टू पेयर्स ऑफ लिम्स है। और एक को कहा जाता है फोर लिम्स, एक होते हैं फोर लिम्स जो कि स्मॉलर होते हैं और दूसरे होते हैं हाइंड लिम्स जो कि लार्जर होते हैं। किससे? जो कि फोर लिम्स से लार्जर होते हैं hind limbs. Got it? Fore limbs और हाइंड लिम्स। फोर लिम्स यानी आगे के, हाइंड लिम्स यानी पीछे के जो लेग्स, लेग्स है या लिम्स है। अब आगे का कैरेक्टर देखते हैं। अब एम्फीबियंस, जैसे कि हमने कहा टेट्रापोड्स में हमने देखा कि उनका एक्सोस्केलेटन अलग-अलग टाइप का था। अब यहाँ पे इनका एक्सोस्केलेटन किस तरह का है, कैसे बना हुआ है, देखिए अब यहाँ पे इनका एक्सोस्केलेटन कैसे बना हुआ है। देखिए अब They have smooth and moist skin. उनकी स्किन कैसी है? स्मूथ है और मॉइस्ट है। कैसी स्किन है उनकी? स्मूथ है और मॉइस्ट है। और उसी के साथ उसके ऊपर बहुत सारे ग्लैंड्स है। Got it? उसके ऊपर बहुत सारे ग्लैंड्स है। अब यहाँ पे स्केल्स आपको नहीं दिखेंगी, यहाँ पे स्केल्स एब्सेंट है। यहाँ पे क्या है? स्केल्स आर एब्सेंट, बट यहाँ पे इनकी जो स्किन है वो स्मूथ है, मॉइस्ट है और उसके ऊपर बहुत सारे ग्लैंड्स है। अब स्मूथ है, मॉइस्ट है, और हमने ये भी देखा कि they are showing dual mode of life. वो पानी में भी रहा करते हैं और जमीन पे भी रहा करते हैं। तो अगर इनके पास म्यूकस ग्लैंड ना हो, इनके बॉडी के ऊपर ग्लैंड्स ना हो, तो उनकी स्किन क्या हो जाएगी? ड्राई हो जाएगी। और अगर वो ड्राई हो जाएगी तो वो श्रिंक हो जाएगी और ऑर्गेनिज्म की डेथ हो जाएगी, वो फ्रॉग की डेथ हो जाएगी। आपने देखा होगा फ्रॉग की स्किन भले ही आपको हाथ से अगर आप देखो, टच करोगे तो आपको हार्ड लगेगी, बट वो हमेशा थोड़ी-थोड़ी कैसी होती है? मॉइस्ट होती है। ओके, उसमें थोड़ी, थोड़ी अमाउंट में आपको नमी दिखेगी, ह्यूमिड होगी वो। ओके, अब इसका नेक्स्ट कैरेक्टर क्या है इनके पास? क्या है देखिए नेक्स्ट कैरेक्टर बहुत इंटरेस्टिंग है। टू नॉस्ट्रिल्स है। अब तक हमने ऐसे नॉस्ट्रिल की तरफ ध्यान नहीं दिया था पाइसेस में। अब इनके पास नॉस्ट्रिल, हमने पाइसेस में क्या देखा था कि ऑल्फैक्टरी लोब्स डेवलप है, हमने बोला था। स्कॉलिडॉन में हमने बोला था कि उसे डॉग फिश भी कहा जाता है। बट अब यहाँ पे हम डायरेक्टली बात कर रहे हैं नॉस्ट्रिल्स के बारे में। दे हैव टू नॉस्ट्रिल्स, और वो नॉस्ट्रिल्स कैसे है? Connected with buccal cavity. हमारे भी देखिए, हमारे जो नोज है, हमारे जो, जो दो नॉस्ट्रिल्स है वो डायरेक्टली हमारे माउथ को क्या है, कनेक्टेड है। कभी-कभी ऐसे हो जाता है हम जल्दी-जल्दी में पानी पी ले, कभी-कभी वो पानी हमारे नाक में भी चला जाता है। क्यों? क्योंकि हमारा जो नॉस्ट्रिल है, टू नॉस्ट्रिल्स है, वो डायरेक्टली कनेक्टेड है हमारे बकल कैविटी को। Got it? इसलिए यहाँ पे लिखा है दो नॉस्ट्रिल जो है वो कनेक्टेड है बकल कैविटी को। ये स्पेशल कैरेक्टर है इनका। अब टेट्रापोड्स में आपको ये कैरेक्टर दिखेगा। अब देखिए इनका जो हार्ट है वो कैसा है, थ्री चेम्बर्ड है। हमने जब टेट्रापोड्स के कैरेक्टर्स देखे तब हमने देखा था कि थ्री चेम्बर्ड या फोर चेम्बर्ड हार्ट है। इसके पहले हमने पाइसेस में देखा टू चेम्बर्ड ही था, वन ऑरिकल वन वेंट्रिकल था। अब यहाँ पे हमें क्या दिखेगा, द हार्ट इज थ्री चेम्बर्ड, और थ्री चेम्बर्ड में क्या होगा, टू ऑरिकल्स है और वन क्या है इसके अंदर वेंट्रिकल है। दो ऑरिकल और एक वेंट्रिकल से ये हार्ट बना हुआ है। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इनके जो आरबीसीज है, रेड ब्लड सेल्स, इनके जो आरबीसीज है रेड ब्लड सेल्स, वो कैसे हैं?
They are oval, biconvex and nucleated. Got it? अब देखिए यहाँ पे इनका रेस्पिरेशन कैसा होता है, हाउ दे आर रेस्पायरिंग, वो रेस्पायर कैसे करते हैं। अब देखिए यहाँ पे उनका रेस्पिरेशन आपको कैसे दिखेगा, with the help of buccal cavity, lungs और स्किन। बट ये सारी चीजें बकल कैविटी, लंग्स और स्किन, इससे रेस्पिरेशन आपको दिखेगा। वो कैसे होगा? वो होगा अडल्ट में। अब यहाँ पे अगेन टैडपोल जो होता है वो रेस्पायर करता है गिल्स से। अब टैडपोल क्या चीज है, देखिए यहाँ पे क्या होता है, एग है, ये वाला है एग, उसके बाद ये है इसके लाइफ साइकिल के स्टेजेस। एग बाद में किस स्टेज में जाता है, टैडपोल में जाएगा। Got it? और टैडपोल से वो कहाँ पे जाएगा, वो बनेगा अडल्ट, उसके बाद वो अडल्ट बनेगा। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा कि ये जो टैडपोल होता है, अब ये टैडपोल यहाँ पे गिल्स से रेस्पायर करेगा। अब यहाँ पे अगर ये टैडपोल गिल्स से रेस्पायर करेगा तो that tadpole is not able to live on land, वो लैंड के ऊपर नहीं रह पाएगा। अब देखिए हमने यहाँ पे देखा अडल्ट जो है वो बकल कैविटी से, लंग्स से और स्किन से रेस्पायर कर पाता है, बट जो टैडपोल है वो रेस्पायर कर पाता है बस गिल्स से। अब यहाँ पे इसलिए इस टैडपोल को क्या, कौन सा मीडियम चाहिए, वाटर चाहिए। तो यहाँ पे जो फीमेल फ्रॉग होती है वो क्या करती है, female frog is laying the egg beneath और ऑन द लीव्स, लीव्स के ऊपर या लीव्स के लीव्स के नीचे वो एग्स को ले करती है। और अगेन इनके अंदर क्या होता है फ्रॉग्स के अंदर कि जो एग्स होते हैं वो इसको क्या बोलते हैं, they are not laying single egg, वो एग स्पॉन, उसे क्या कहा जाता है, एग स्पॉन। और यहाँ पे बहुत सारे एग्स होते हैं ऐसे, क्या होते हैं ऐसे, बहुत सारे एग्स होते हैं। और एग्स के अंदर यहाँ पे क्या होता है, स्टिकी मटेरियल, स्टिकी मटेरियल होता है। क्या है, स्टिकी मटेरियल होता है। अब यहाँ पे वो एग स्पॉन जो है इसके अंदर स्टिकी मटेरियल क्यों होता है? अब वो स्टिकी मटेरियल इसलिए है ताकि वो जो एग है वो अग्लूटिनेटेड फॉर्म में रहे, या फिर वो नॉट अग्लूटिनेटेड, एग्रीगेटेड फॉर्म में रहे, एग्रीगेटेड फॉर्म में रहे। और उनके जो प्रिडेटर्स है, या कोई इंसेक्ट है या कोई एंट्स है या फिर कोई बर्ड्स है, वो अगर इस एग्स को खाने के लिए आ जाए तो वो उस स्टिकी मटेरियल में या स्लाइमी मटेरियल में ट्रैप हो जाते हैं और उनकी डेथ हो जाती है और एग को कोई भी हार्म नहीं होता। Got it? तो ये जो फीमेल है वो क्या करेगी, लीव्स के नीचे जो एग्स है उनको ले करेगी, बट वो उस तरह के पेड़ को चुनती है, उस तरह के लीव्स को चुनती है जो कि नदी के किनारे हो या वाटर सोर्स के पास में हो। और उस वाटर सोर्स के पास में जो भी लीव्स हो, वो ट्रीज हो, उसको, उसके लीव्स के पास वो लेस, एग्स को ले करती है। और फिर बाद में क्या होगा, वहां पे देखिए, समझो ये है एक पेड़ और यहाँ पे इसकी एक ब्रांच है और इसके ऊपर आपको दिखेगा कि ये लीव्स प्रेजेंट है। Got it? और अब यहाँ पे नीचे क्या है, सारा वाटर सोर्स है, नदी है यहाँ पे। अब ये जो फीमेल है इसने एक तो इस लीव्स के नीचे या इस लीव्स के नीचे एग स्पॉन को क्या कर दिया है, ले कर दिया है, और बाद में उसे इसकी केयर लेने की कोई जरूरत नहीं है अगर इसने इस तरह से किया तो। तो फिर क्या होगा, यहाँ पे जब भी इस एग्स में से, इन एग्स में से अगर टैडपोल को हैच होना है तो टैडपोल को अगर जमीन पे रह के वो लैंड पे ऊपर रेस्पायर नहीं कर पाएगा तो उसे क्या लगेगा, पानी लगेगा। तो जब भी टैडपोल यहाँ से इस एग में से टैडपोल हैच आउट होके आएगा वो डायरेक्टली पानी में जाके गिरेगा, क्योंकि उसके पास सारी वो चीजें अवेलेबल है जो कि पानी में जो लाइफ है वो जीने के लिए होती है। जैसे कि उसके पास टेल है, उसके पास फिन्स है, उसके पास गिल्स है, ये सारी चीजें पानी में लगती है और पानी में वो क्या करेगा फिर, is that tadpole is able to live. इस टैडपोल की स्टेज, फ्रॉग की जो लाइफ साइकिल के टैडपोल की स्टेज है वो पानी में रहती है and they are respiring by the gills. वो गिल्स से क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं। Got it? अब देखिए आगे है कि इनकी जो बॉडी है वो डिवाइडेड कैसी होती है, हेड और ट्रंक में। देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा, देखिए इसकी जो बॉडी है ये वाला रीजन है हेड और ये पूरा रीजन है ट्रंक, ये वाला है हेड और ये वाला है ट्रंक रीजन। इसलिए इसकी बॉडी कैसे डिवाइडेड है, हेड एंड ट्रंक रीजन में उसकी बॉडी डिवाइडेड है।
अब देखिए नेक्स्ट हमें क्या देखना है। नेक्स्ट में क्या है कि they are showing special characters, special, uh, features. क्या है? एक है हाइबरनेशन जिसे कि विंटर स्लीप कहा जाता है, दूसरा है एस्टिवेशन जिसे कि समर स्लीप कहा जाता है। अब ये समर स्लीप और विंटर स्लीप है क्या, क्या है ये? देखिए हाइबरनेशन में विंटर स्लीप कहा जाएगा और एस्टिवेशन में समर स्लीप। क्या आपने ठंडी के दिनों में या समर सीजन में फ्रॉग्स को कहीं पे देखा है ऊपर? हमें फ्रॉग्स बस रेनी सीजन में ज्यादातर नजर आते हैं क्योंकि वो उनका ब्रीडिंग सीजन होता है और तब वहां पे, अ, एनवायरनमेंट में मॉइस्चर सबसे ज्यादा होता है, तो वो ड्राई आउट नहीं होती है उनकी स्किन, श्रिंक नहीं हो सकती उनकी स्किन, इसलिए वो ज्यादातर अमाउंट में हमें ऊपर घूमते हुए दिखते हैं। कब? रेनी सीजन में। बट विंटर सीजन में और समर सीजन में हमें वो नजर नहीं आते। क्यों? तब वो कहाँ रहते हैं? तब वो रहते हैं जमीन के अंदर। अब स्लीप बोला है तो सोए हैं वो, बट अब सोए हैं मतलब क्या कि अब उनकी जो बॉडी एक्टिविटीज है टोटली स्लोइंग डाउन, स्लो हो गई है। वो जिंदा है बट उनकी बॉडी की बाकी एक्टिविटीज नहीं चल रही है। और इस वक्त समर स्लीप या विंटर स्लीप, एस्टिवेशन या हाइबरनेशन, दोनों के वक्त ये लोग खाना भी नहीं खाते। जो भी खाना इन्होंने स्टोर करके रखा है अपनी बॉडी में उसके ऊपर ही वो जिंदा रहते हैं ड्यूरिंग एस्टिवेशन एंड क्या है, हाइबरनेशन। अब हाइबरनेशन और एस्टिवेशन में ये जाते क्यों है, समर स्लीप और विंटर स्लीप में ये जाते क्यों है? क्योंकि इन्हें प्रॉपर एनवायरमेंटल कंडीशंस भी नहीं मिलती, इन्हें प्रॉपर खाना भी नहीं मिलता है उस वक्त, क्योंकि इनका खाना क्या है, इंसेक्ट्स है। और आपने देखा है विंटर सीजन में भी आपको ज्यादा इंसेक्ट्स नहीं नजर आएंगे और समर सीजन में भी नहीं नजर आएंगे। आपको इंसेक्ट्स कब नजर आते हैं? आपको इंसेक्ट्स नजर आते हैं रेनी सीजन में। रेनी सीजन में बहुत सारे इंसेक्ट्स होते हैं बाहर, उनकी पॉपुलेशन बढ़ी हुई रहती है क्योंकि, अ, वहां पे भी उनका भी वो ब्रीडिंग सीजन होता है। तो इसलिए यहाँ पे इनके पास एक स्पेशल कैरेक्टर आपको दिखेगा जिसे कि कहा जाएगा hibernation and aestivation. Got it? अब देखिए अगेन ये हाइबरनेशन और एस्टिवेशन में क्या करते हैं, they are going, uh, deep inside the land. क्यों जाते हैं? ताकि वो समर सीजन में या विंटर सीजन में वार्म टेम्परेचर होगा या ज्यादा कोल्ड टेम्परेचर होगा, उससे क्या होगा, उनकी बॉडी एक्टिविटीज को वो हार्म करेगा। इसलिए वो they are going deep inside the earth और उनकी बॉडी जो है वो श्रिंक भी नहीं होनी चाहिए, उस ड्राई भी नहीं होनी चाहिए। उससे बचने के लिए वो एस्टिवेशन में जाते हैं या फिर ज्यादा प्रॉब्लम भी उन्हें नहीं आनी चाहिए, इसलिए वो हाइबरनेशन में जाते हैं। अब नेक्स्ट कैरेक्टर है मूवेबल आईलिड्स। अब देखिए उनके जो आईलिड्स है, आपने कभी फ्रॉक को देखा होगा, उसके जो आईलिड्स है या आईज है वो गोल गोल घूमते हैं, मतलब उसे हम बोलते हैं मूवेबल आईलिड। उनको अगर इस तरफ देखना है तो ऐसे मुंडी उस तरफ करने की जरूरत नहीं है, हेड को उस तरफ नहीं करेंगे वो, बट उनको डायरेक्टली दिख जाता है क्योंकि उनके जो आईलिड्स है वही मूवेबल है। अगर हम हमारी बात करें तो हमें इस तरफ देखना पड़ेगा, तब हमें नजर आएगा इस तरफ का जो एंगल की जो भी चीज है इस एंगल की, बट उन्हें वैसा नहीं होता है, उनकी जो आईलिड्स है वो सब एंगल में घूमती है। What it. और इसके पहले हमने कभी भी आंखों के बारे में बात नहीं की थी, इसके पहले हमने जो भी कॉर्डेट्स पढ़े, बट यहाँ पे हमने अभी आंखों के बारे में भी बात की, इनके पास मूवेबल आईलिड्स होती है। और इसके पहले हमने कभी कान के बारे में भी बात नहीं की थी, अब यहाँ पे हमने कान के बारे में भी बात की। क्या इनके पास टिम्पैनिक मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, जिसे हम टिम्पैनम बोलते हैं या फिर ईयर ड्रम बोलते हैं, जो कि इनके पास प्रेजेंट होती है किसमें, ईयर्स में, मतलब इनके पास ईयर्स भी प्रेजेंट है। अब देखिए बात करते हैं इनके एंडोस्केलेटन के बारे में। अब इनका एंडोस्केलेटन एक्चुअली किससे बना हुआ है, इनका, इनका एंडोस्केलेटन किस चीज से बना हुआ है, तो इनका जो एंडोस्केलेटन है वो बना है बोन्स से। मतलब इनके बॉडी का इंटरनल स्ट्रक्चर, इनके बॉडी को स्ट्रक्चर कैसे मिला है, इनके बॉडी को स्ट्रक्चर मिला है बोन्स से, बोन्स से इनका स्केलेटन का फॉर्मेशन हुआ है, इसलिए हम बोलेंगे इनका जो एंडोस्केलेटन है वो लार्ज है और कैसा है, बोनी है। What it. अब नेक्स्ट देखते हैं, अब इनके पास, इनके अगर ब्रेन की बात करेंगे तो इनका ब्रेन कैसा है, इनका ब्रेन है, इनका ब्रेन बना है 10 पेयर्स ऑफ क्रैनियल नर्व्स से। कैसे बना है इनका brain, 10 pairs of cranial nerves से। और वो जो क्रैनियल नर्व्स है वो डिफरेंट ऑर्गन्स को अटैच्ड है और इस तरह से वो क्या करेंगी, they are exporting and importing the stimulus from external and internal environment. हो गई ये बात क्लियर आपको ब्रेन के बारे में। अब नेक्स्ट बात करते हैं मेटामॉर्फोसिस। इनमें जैसे हमने हाइबरनेशन और एस्टिवेशन देखा, जैसे मूवेबल आईलिड्स और टिम्पैनम को देखा, वैसे ही यहाँ पे इनके पास एक स्पेशल कैरेक्टर है, वो है मेटामॉर्फोसिस। अब देखिए यहाँ पे हमने देखा कि एग्स से टैडपोल आए और टैडपोल से अडल्ट आए, बट हमने यहाँ पे देखा कि टैडपोल और अडल्ट में कितना फर्क था। टैडपोल, टैडपोल के पास वो सारी चीजें थी जो कि पानी में रहने के लिए काबिल था वो, बट अब जब वो अडल्ट हो जाएगा, अडल्ट के पास वो सारी चीजें है कि वो जमीन पर रहने के लिए लायक है या काबिल है।
अब यहाँ पे इस टैडपोल को इस अडल्ट में कन्वर्ट होने के लिए उसे मेटामॉर्फोसिस के प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ता है। और जब मेटामॉर्फोसिस का प्रोसेस होता है, इसकी जो फिन्स है वो भी चली जाती है, इसकी जो लंग्स है वो नॉट लंग्स, इसकी जो गिल्स है वो डेवलप हो जाती है लंग्स में, और इसकी टेल है वो भी चली जाती है। इसलिए हमने अडल्ट में देखा, इसके अडल्ट में बॉडी डिवीजन कौन सी थी, हेड और ट्रंक ही थी। इसलिए मेटामॉर्फोसिस का प्रोसेस होता है क्योंकि टैडपोल को अडल्ट में अब कन्वर्ट करना है। Got it? अब इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। इसके एग्जाम्पल्स है राना टिग्रीना यानी फ्रॉग, बफो और हाइला, ये तीनों है इसके एग्जाम्पल्स एम्फीबियंस के। अब नेक्स्ट और एक बात करते हैं। अब इनमें आपको क्या दिखेगा, इनमें आपको एक और एक स्पेशल कैरेक्टर दिखेगा। अब वो स्पेशल कैरेक्टर कौन सा है, इनमें आपको दिखेगी पेरेंटल केयर। हम अगर हमारी खुद की बात करेंगे, अगर हम बूढ़े हो जाए और तब तक भी हमारे मम्मी पापा जिंदा है, तभी तक पेरेंटल केयर हम लोगों में दिखेगी। Our parents are taking care of our self. But इनमें, इनमें भी आपको पेरेंटल केयर दिखेगी, बट एक स्टेज तक ही दिखेगी। ये वाले, जैसे कि अब यहाँ पे फर्स्ट पिक्चर में आपको दिख रहा है, यहाँ पे एक फ्रॉग है, उसके बॉडी के ऊपर, उसके पीठ के ऊपर एक मार्सुपियम के जैसा है। मार्सुपियम जैसे आपने कांगारू में देखा होगा, कांगारू का बच्चा जैसे मार्सुपियम में ग्रो होता है, वैसे इनके पास मार्सुपियम पाउच है, जिसे ब्रूड पाउच भी कहा जाता है। और इस ब्रूड पाउच के अंदर एग्स है और वो एग्स की डेवलपमेंट यहाँ पे होती है और उसमें से बाद में टैडपोल निकल के आएगा। इसलिए उस एग की स्टेज में ये वाला जो पेरेंट है उस एग की केयर ले रहा है। अब यहाँ पे भी आप वैसे ही देख रहे हो, स्किन का एक फ्लैप है, उसके नीचे एग्स है, ताकि ये एग्स टोटली हैच आउट हो जाए। और आगे यहाँ पे भी आप यही देख रहे हो कि कुछ पीट्स है यहाँ पे, और वो पीट्स यानी छोटे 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 खड्डे हैं और उसके पीठ के ऊपर फ्रॉक के, और उसके अंदर एग्स को रखा गया है। और वो एग्स जब तक हैच आउट नहीं होंगे वो उसके पीठ पर भी रहेंगे। और यहाँ पे देखिए उसके लिम्स पर भी आपको दिख रहे हैं, हाइंड लिम्स पे एग्स है। इस तरह से ये जो फ्रॉग है वो क्या करता है, दिस फ्रॉग्स या फिर ये एम्फीबियंस है, they are carrying eggs with them. In this way they are taking care of their young ones. इसलिए वो and in this way they are showing parental care. इस तरह से वो पेरेंटल केयर लेते हुए दिखाई देते हैं। अब देखिए ये वाले हैं इनके एग्जाम्पल्स। अब यहाँ पे देखिए आपको दिखेगा अन्यूरा यानी फ्रॉग, बफो और सैलामेंडर। अब यहाँ पे और एक इंटरेस्टिंग चीज है, यहाँ पे आपको इस फ्रॉग की टंग नजर आ रही है। ओके, यह है इसकी टंग। अब इसकी जो टिप होती है ना, ये इसकी जो टिप है वो कैसी होती है, स्टिकी होती है।
ओके, और इसका खाना क्या होता है? कोई इंसेक्ट होता है। अब ये फ्रॉग, आपने कभी फ्रॉग को देखा होगा खाना खाते हुए या इंसेक्ट को पकड़ते हुए? वो इंसेक्ट जैसे ही पास में आ जाए, फ्रॉग अपनी टंग को बाहर निकालेगा और ये इंसेक्ट यहाँ पे जाके स्टिक हो जाएगा और जैसे ही स्टिक हो जाएगा ये टंग को अंदर ले लेगा। हमारी जो टंग है यहाँ से अटैच नहीं है, हमारी टंग यहाँ से अटैच है, इसलिए हम एक्सटेंड करके उसे बाहर निकालते हैं। बट फ्रॉग जो है उसकी टंग यहाँ पे आगे से ही अटैच है और वो डायरेक्ट कैसे निकालता है, ऐसे बाहर निकालता है, ऐसे ऐसे बाहर निकाला उसने और डायरेक्टली इंसेक्ट को पकड़ा और डायरेक्टली अंदर ले लिया। यह है इसकी इंटरेस्टिंग चीज। और दूसरा क्या है, देखिए यहाँ पे आपको इसके लिम्स नजर आ रहे हैं, ओके, और वो लिम्स को अटैच देखिए आपको थोड़ी सी स्किन की लेयर दिख रही है, और ये वाली स्किन की लेयर क्यों है उसको अटैच, ताकि वो पानी के अंदर रह पाए, पानी के अंदर स्विम कर पाए। फ्रॉग जो है पानी के अंदर स्विम भी कर सकता है, बस वो पानी के अंदर टोटली नहीं जा सकता, वो रेस्पायर नहीं कर सकता पानी के अंदर, अडल्ट फ्रॉग टैडपोल कर सकता है। और इसलिए इसके पास अगेन ये ये वाली आपको स्किन की लेयर भी दिखेगी, यहाँ पे प्रेजेंट होती है। हो गई ये बात। अब ये सारी जो चीजें हमने देखी, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स देखी हमने, ये सारी किसके बारे में देखी हमने? ये देखी हमने एम्फीबियंस के बारे में। Got it? अब नेक्स्ट लेक्चर में हमें क्या पढ़ना है? हमने अब यहाँ पे आज के लेक्चर में क्या पढ़ा? हमने आज के लेक्चर में इतना पार्ट कंप्लीट किया। Got it? यहाँ पे हमने आज के लेक्चर में एम्फीबियंस को कंप्लीट किया, जिसमें हमने फ्रॉग, टोड और सैलामेंडर को देखा, उसके कैरेक्टर्स को देखा, उसके स्पेशल फैक्ट्स को देखा, कौन से कौन से थे। अब नेक्स्ट लेक्चर्स में हमें रेप्टाइल्स, एव्स और मैमल्स को देखना है। Got it? हमने एक एक करके एक एक पार्ट को कंप्लीट किया है स्टेप वाइज। Got it? इस तरह से अब हम यहाँ पे इस पार्ट को, एम्फीबियंस को एंड करते हैं। आशा करती हूँ कि ये पार्ट आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम नेक्स्ट पार्ट लेके आएंगे, या फिर नेक्स्ट लेक्चर में हमें क्या करना है, एम्फीबियंस के बाद आता है रेप्टाइल्स, नेक्स्ट लेक्चर में हम रेप्टाइल्स को लेके आएंगे। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Have a nice day, bye.